So hello student, welcome to this video. चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पे जीव विज्ञान का यानी कि बायोलॉजी का कक्षा बारहवीं के छात्रों का अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए यहाँ पे प्रश्न पत्र। तो पूर्णांक आपका सेवेंटी रहेगा, वही वही रहेगा सेवेंटी पूर्णांक आपका। सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पे पहला क्वेश्चन कह रहा है कि द्विनिषेचन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो द्विनिषेचन की खोज नवाश्चिन नामक वैज्ञानिक थे, इन्होंने द्विनिषेचन की खोज करी थी। तो यहाँ पे आंसर आप याद रखेंगे नवाश्चिन, है ना। अगला क्वेश्चन है, सैनी सेमनीफेरस नलिकाएं पाई जाती हैं। सर्टोली और सेमनीफेरस जो होती हैं वो वृषण में पाई जाती हैं। तो सेमनीफेरस कहाँ पाई जाती हैं? वृषण आंसर याद रखेंगे, सेमनीफेरस नलिकाएं जो होती हैं वृषण में पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक विवाहित जोड़े से पहले तीन पुत्र पुत्रियां हैं, तीन पुत्रियां हैं, है ना। अब वे चौथी संतान का सोच रहे हैं, इस भावी संतान के पुत्र होने का संभावना कितने प्रतिशत है? तो फिफ्टी प्रतिशत प्रतिशत जो चांस है वो पुत्र होने के यहाँ पर रहते हैं। तो यहाँ पे आंसर आप पचास परसेंट लगाएंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, चार्ल्स डार्विन की पुस्तक का नाम क्या है? तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज यहाँ पे आंसर हो जाएगा। चार्ल्स डार्विन की पुस्तक का नाम होता है, है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। इन्होंने ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक दी है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ से, रुधिर में होने वाला कैंसर है। तो रुधिर में कौन सा कैंसर होता है? तो ल्यूकेमिया नामक जो होता है वो ब्लड कैंसर यहाँ पे कहलाता है। तो यहाँ पे आंसर आप रखेंगे ब्लड कैंसर होता है ल्यूकेमिया। तो यहाँ पे रुधिर से होने वाला, रुधिर में होने वाला ल्यूकेमिया आंसर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, लैक्टोबैसिलस बेसिलस दूध को दही में बदलने बदलते समय उसमें किस विटामिन की वृद्धि करते हैं? तो यानी कि जब लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया होते हैं दूध को दही में बदलते वक्त, यानी कि वह दूध से दही बन जाए, उसके लिए वह किस विटामिन का यूज़ करते हैं, किसकी वृद्धि करते हैं उसमें? तो यहाँ पे आंसर होगा विटामिन बी ट्वेल्व, है ना। विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा उसमें बढ़ाते जाते हैं कौन? लैक्टोबैसिलस। तो उसमें वहाँ पे दूध से दही बन जाता है, क्योंकि वो उसके लिए चाहिए होता है, इसकी ज़रूरत होती है, तभी तो दूध से दही बन पाता है, है ना। अगला क्वेश्चन है आपका, अनुवांशिकी अभियांत्रिकी में आणविक कैंची की तरह उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे अनुवांशिक अभियांत्रिकी में कैंची की तरह ही उपयोग किया जाता है, इसका आंसर हो जाएगा आपका रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, न्यूक्लिएज आंसर, हाँ ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है आपका, श्वसन मूलें खालिस्तान पौधों में पाई जाती हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन है आपका, श्वसन मूलें किन पौधों में पाई जाती हैं? तो खालिस्तान में भरेंगे आप राइजोफोरा, राइजोफोरा नामक पौधा होता है उसमें श्वसन मूल पाई जाती है राइजोफोरा में, है ना। आंसर याद राइजोफोरा रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में सन उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुए परिवार नियोजन कार्यक्रम, परिवार नियोजन है ना, उसे क्या कहते हैं? तो परिवार कल्याण के नाम से वो कार्यक्रम जाना जाता है। आधा तो उसी में है क्वेश्चन में, तो बस आपको कल्याण याद रखना है, परिवार कल्याण, है ना। जब भी किसी कार्यक्रम का पूछा जाए और परिवार नियोजन कार्यक्रम हो उन्नीस सौ इक्यावन हो सन, तो परिवार कल्याण यहाँ पे आंसर लगाएंगे।
इक्कीसवीं क्रोमोसोम में एक अतिरिक्त क्रोमोसोम आ जाने से खालिस्तान सिंड्रोम होता है, तो डाउन सिंड्रोम होता है। यहाँ पे आंसर रखेंगे याद डाउन सिंड्रोम को, है ना। इक्कीसवीं क्रोमोसोम में एक अतिरिक्त क्रोमोसोम आ जाए तो वहाँ पे डाउन सिंड्रोम होता है। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है अनुवांशिकी अभियांत्रिकी द्वारा निर्मित एक प्रथम जो इंसुलिन है वो कौन सा है, उसका नाम लिखना है आपको, है ना। तो यहाँ पे जो प्रथम इंसुलिन वो इंसुलिन है वो कौन सा है, उसका नाम है ह्यूमुलिन, ह्यूलिन, है ना। इस प्रकार से आप इसको लिखेंगे, ह्यूलिन, इस प्रकार से लिखेंगे आंसर इसका। ये पहला इंसुलिन है। अगला क्वेश्चन है दूध से दही निर्माण खालिस्तान के द्वारा होता है, तो लैक्टोबैसिलस नामक एक बैक्टीरिया होता है, तो इसके द्वारा ही दूध से दही का निर्माण होता है। लैक्टोबैसिलस आपको पता होगा, है ना। अगला क्वेश्चन है खालिस्तान जीन वाहक का कार्य करता है, तो यहाँ पे टी आई प्लाज्मिड आंसर याद रखेंगे, है ना। प्लाज्मिड, प्लाज्मिड आपको आंसर याद रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका गोनोरिया रोग खालिस्तान के द्वारा होता है, किसके द्वारा होता है रोग गोनोरिया? एक निसेरिया गोनोरी, निसेरिया गोनोरी के द्वारा होता है ये, निसेरिया और गोनो, गोनोरिया में तो गोनोरी छुपा ही है, तो यहाँ पे ये गोनोरी है ना, इसके द्वारा होता है जो वो गोनोरिया रोग होता है। तो यहाँ पे हमारे हो जाते हैं कंप्लीट रिक्त स्थान। आगे हम देखते हैं सही जोड़ियाँ। तो यहाँ पे पहले की किससे मिल जाएगी, एनीमोफिली। यहाँ पे बहुत ही आपको इन दोनों में ध्यान देना है, एनीमोफिली और एंटोमोफिली, इन दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं तो गलत कर जाते हैं। एनी जो होता है वो वायु परागण में होता है, है ना। इसका आंसर आप यदि याद रखना चाहें तो एनी होता है वो वायु में होता है, एंटो होता है वो कीटों द्वारा परागण, है ना। तो यहाँ पे वायु परागण, यहाँ पे कीटों द्वारा परागण। अगला है आपका विशिष्ट सृजनिका सिद्धांत, तो वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, यहाँ पे आंसर लगाएंगे इसका, है ना, थर्ड वाले का ए से लगाएंगे, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, है ना। नहीं नहीं, थर्ड की आपकी इससे नहीं है, थर्ड की सुआसेज यहाँ पे दिख रहा होगा आपको नीचे एफ नंबर पे, सुआसेज इसकी, सॉरी यहाँ पे विशिष्ट सृजनिका का सिद्धांत, तो सुआसेज है। फोर्थ की आपकी यहाँ पे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग सर से यहाँ पे मिल जाएगी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग एंटीबायोटिक, है ना। अगला है आपका जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की आपकी मिल जाएगी इससे इथिडियम ब्रोमाइड से यहाँ पे इसकी मैचिंग मिल जाती है आपकी, किससे, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की। अगला क्वेश्चन है आपका धंसे हुए रंध्र मरुद्भिद पौधों में पाए जाते हैं, P V R three two two, यहाँ पे क्लोनिंग वाहक होता है एक, तो यहाँ पे आंसर कंप्लीट हो जाते हैं आपके सही जोड़ियों के, है ना। चलिए आगे देखते हैं, एक शब्द या वाक्य में उत्तर लिखिए। यहाँ पर सात रहने वाले हैं आपके। प्लेसेंटा से स्रावित होने वाले हार्मोन का नाम लिखिए। कौन सा हार्मोन जो है वो प्लेसेंटा से निकलता है? रिलैक्सेशन होता है, रिलैक्सन, रिलैक्सेशन नहीं, रिलैक्सन नामक एक हार्मोन होता है जो कि प्लेसेंटा से, हम्म, स्रावित होता है। रिलैक्सन आप यहाँ पे नाम याद रखेंगे, रिलैक्सन। अगला क्वेश्चन क्या रहा है आपका, आईयूडी का पूरा नाम लिखिए। तो इंट्रा यूटेराइन डिवाइस, यहाँ पे आप आंसर याद रखेंगे क्या, इंट्रा यूटेराइन डिवाइस, ये आपको आंसर याद रखना है। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, ऑपरेन मॉडल किसने प्रस्तावित किया था? तो ऑपरेन मॉडल है जो जैकब एंड मो-, मोनोड नामक दो वैज्ञानिक थे। कौन? जैकब भैया और मोनोड, ये नामक दो वैज्ञानिक थे। ये नामक नहीं, जैकब एंड मोनोड नामक दो वैज्ञानिक थे। तो इन्होंने है जो ऑपरेन मॉडल को प्रस्तावित किया था। इस प्रकार से आप इन्हें लिख सकते हैं, ठीक से नहीं लिखा है लिख लीजिएगा अच्छी तरीके से। यहाँ पे आपका क्या है, मलेरिया परजीवी के वाहक का नाम लिखिए। तो वह प्लाज्मोडियम आपको पता ही होगा, मलेरिया परजीवी होता है, इसी के द्वारा मलेरिया लोगों में फैलता है। प्लाज्मोडियम आप आंसर याद रखेंगे, है ना। अगला क्वेश्चन क्या रहा है आपका, कौन सा बंध पाया जाता है किसमें? तो लाइकेनो इंसुलिन की बात कर रहे हैं। इंसुलिन की दोनों प्रोटीन किस बंध द्वारा जुड़ी रहती हैं, इनके बीच कौन सा बंध पाया जाता है, यही क्वेश्चन रहेगा आपका, है ना। तो इसका आंसर हो जाए आपका डाइसल्फाइड बंध। यहाँ पे आंसर याद रखेंगे आप, डाइसल्फाइड बंध, बंध उसमें लिखा ही हुआ है, डाइसल्फाइड बॉन्ड, है ना, आंसर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, लाइकेनों में शैवाल और कवक के बीच, इनके बीच कौन सा सहसंबंध पाया जाता है, है ना। लाइकेन्स की बात कर रहा है तो सहोपकारिता इसका आंसर याद रखेंगे, यानी कि एक दूसरे के लिए ये जीते हैं, है ना। मतलब ये इसको किसी चीज़ की आवश्यकता होती है तो ये उसकी पूर्ति कर देता है और ये इसके लिए शैवाल कवक के लिए कर देता है। तो यहाँ पे इस प्रकार का जो सहसंबंध कहलाता है उसे हम सह परोपकारिता कहते हैं। पका, यहाँ पकारिता लिखेंगे आप इस प्रकार से, ये का लिखा है, का पको, सह परोपकारिता, है ना। अगला क्वेश्चन है, एमनियोसेंटेसिस प्रक्रिया गर्भावस्था की किस अवधि में अपनाई जाती है? एमनियोसेंटेसिस की बात कर रहा है यहाँ पे, तो 15 से 20 वीक में, है ना, आंसर याद रखेंगे, सप्ताह में, 15 से 20 सप्ताह में यहाँ पे एमनियोसेंटेसिस की प्रक्रिया अपनाई जाती है, यदि एमनियोसेंटेसिस कराना है, है ना, 15 से 20 वीक।
है ना, यहाँ पे आंसर याद रखेंगे। तो यहाँ तक आपके जो हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन सभी कंप्लीट हो जाते हैं। अब आपके आते हैं दो अंकीय क्वेश्चन, तीन अंकीय, चार अंकीय, पाँच अंकीय, है ना। तो बैंगिंग किसे कहते हैं, टेपिटम के कोई दो महत्व लिखिए, प्लेसेंटा के कार्य लिखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी आपको याद करने हैं। बिल्कुल हमने दूसरी वीडियो में सभी के आंसर आपको एज it is provide करा दिए हैं, बिल्कुल सभी के आंसर, है ना। तो आप वो वीडियो जाकर के जल्दी से चैनल पर देख लीजिए, अपलोडेड है, जाकर के देख लीजिए, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, तो वहाँ पर देख सकते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।